देखिए स्टुडेंट आज मेरे PhD डिटा चाइनल में हम Microsoft PowerPoint के उपर इंट्रोडक्शन्स और उसके अंदर के सेटिंग्स के बारे में देखने जा रहें Microsoft PowerPoint ये PPT के नाम से जाना जाता है क्यों जाना जाता है क्योंकि PowerPoint का extensions जो भी PowerPoint 2003-2007 के software से हमारे उन सबका extensions होता था .PPT इसलिए PowerPoint में जो भी हम file बनाते उसे PPT नाम से जाना जाता है अभी PowerPoint 2010 और 2013 में हम जो भी file store करते उसका extension बदल जाता है और वो extension से PPTX same PowerPoint का use, PowerPoint का use हम क्यों करते तो presentation बनाने के लिए use करते हम PowerPoint presentation का use कहाँ पर होता है तो आपने देखा ही होगा बड़ी-बड़ी meetings रहती है seminars होगा रहते तो वहाँ पर point wise data arrange करके सामने वाले को represent किया जाता है इसलिए उसे क्या कहा जाता है presentation presentation आप इसमें photo album भी बना सकते है photo album जैसे कि आपने कहाँ पर weddings वगर आटेंड किये तो आके photos रहेंगे उनको arrange करना होगा और उनके पीछे songs वगर भी arrange कर सकते हैं और उसे वीडियो में convert कर सकते हैं greeting cards बना सकते हैं और project report बना सकते हैं यह हमारे PowerPoint का use होता है next is PowerPoint open करने के अलग लग तरीके होते हैं उसमें से standard हम जो step रहती है वो देखने जारें जैसे कि PowerPoint on करना है तो starts all programs और यहाँ पर आपको Microsoft Office और उसमें Microsoft PowerPoint 2013 मिलता है वैसे ही same आपको run command में shortcut name PowerPoint का लिखने के लिए दिया जाता है जिसका नाम होता है power pnt then ok so window key और r यह button आप प्रेस करते हो window key और r बटन प्रेस करने से run नाम की tab open हो जाती है और run में आपको लिखा जाता है power pnt यह word लिखके उसे आप ok करोगे तो PowerPoint में आ जाओगे PowerPoint में फाइल लेते समय आपको यहाँ पर पहले ही questions पर बताया जाता है कि blank presentation लेनी है या पहले से जो भी हमारे themes वगर रहती है उसे ले लेना है तो यहाँ पर हमें blank presentation पर क्लिक करके फाइल लेनी होती है यही आपका जो PowerPoint होता है उसे आपको दूसरे तरीके से open करना है तो यह जो आपका run command name short name होता है उसे आप start में search में type करोगे power pnt तो भी आप PowerPoint को directly run कर सकते हो next second आगे हमें देखना है कि PowerPoint में pan होते यह pan मतलब PowerPoint का data अलग-अलग distribute करने के area होते उसमें पहला type आता है जिसका नाम है slides pan आपने यह slides लिये उसी की छोटी slide आपको इस area में show की जाती है और इस area को कहा जाता है slides pan तेके यह slides pan में आपने देखा है कि यह जो बड़ी वाली slide है वही आपको छोटे slide में यहाँ पर दिखाए जाती है इस area को हम क्या कहते slides pan second options आता है जिसका नाम है pan में outline pan outline pan किसे कहते तो देखो यह जो आपकी slide से उसी का आपको यहाँ पर छोटी slide दिखाए देती है उस छोटे slide का data उसके सामने शो किया जाता है और slide का सिर्फ number दिखाया जाता है तो उसे outline pan कहते हैं यह outline pan में जाने के लिए आपको view में जाना है और उसका नाम अभी outline view करके दिखाया जाता है तो उस पे click करोगे आप तो यह outline pan आपकी show की जाएगी यह outline pan में आपको slide number और उसके अंदर का data उसी के सामने show करके दिखाया जाता है कि कौन से slide में क्या-क्या data है आप एक साथ देख सकते हो फिर से normal में आगे third pan आती है अमरी इसका नाम है notes pan slide और उसके बारे में कुछ notes लिखके रखना चाते हो आप तो वो लिखने के लिए आपको slide के ही नीचे यहाँ पर एक area दिया जाता है उसे हम notes pan कहते है आप कोई भी notes यहाँ पर लिखके रख सकते हो यह जो आप notes लिखने के लिए area दिखे रहे हो यह on करने के लिए भी आपको view में जाना है और notes नाम का option मिलता है उसे on कर लेना है इसे notes pan कहते है यहाँ पर आप उसे बंद और चालू करने के लिए options आपको दिया जाता है ऐसे यह तीन types के हमारे पास pan होते है सेम उसी तरह से presentation में आपको अलग-अलग तरीके से view दिखाये जाते उसमें से यह first type से हमारा normal view मतलब आप जो यहाँ पर presentation arrange कर रहे हो बना रहे हो उसे create कर रहे हो यह presentation के view को कहा जाता है normal view second view आता है जिसका नाम है slide sorter view slide और उसके आपको यहाँ पर छोटी slide जो दिखाये जाती है ऐसे file में जितने भी slide है उन सबको साथ में एक साथ दिखाने के लिए यूज क्या किया जाता है slide sorter view slide sorter view पर क्लिक करते हो आप तो सभी slide आपको एक साथ यहाँ पर दिखाये जाती है जिसमें से हर एक slide को आपने कितने timing का automatically transactions effect दिया गया है वो भी show किया जाता है फिर से normal view में आ गया हम third view आता है जिसका नाम है note page view slide और उसके बारे में जो भी आपने notes लिखी होंगी उन दोनों को एक साथ एक ही page पे show किया जाता है उसे कहते है note page view मतलों उपर आपके slide का data show होता है और उसी के नीचे आपको उसकी notes show की जाती है इसलिए उस view क्यों कहा जाता है note page view next option से जिसका नाम है आमारा reading view reading view मतलब देखो आपकी ये slide जो है आपने ये जो presentation बनाई है इस presentation को run करने के लिए मतलब play करने के लिए use क्या होता है reading view reading view पे click करने से आपको presentation का preview show किया जाता है आप ये presentation का preview देख सकते हो ये वो show होते हैं लेकिन ये reading view की वज़े से आपको नीचे status बार और उपर title बार show होता है और ये full screen में preview show नहीं किया जाता आप presentation के view को full screen में मतलब slide show में देखना चाहते हो तो reading view में आने के बाद भी यहाँ पर last options होता है slide show से click करके full screen में presentation को run कर सकते हो इसी का मतलब होता है कि reading view और slide show आमारे presentation को play करने के लिए हम use कर सकते वही आपको reading view में जाना है लेकिन directly slide show open करना रहेगा तो उसका shortcut button आता है F5 function के में आपको F5 button प्रेस करना है जिससे directly आप slide show में पोच जाओगे आपकी presentation को आप play करके देख सकते हो यहाँ से next options आता है presentation के यह सभी हमारे type J से देखे हमने वैसे presentation बनाने के आप step याद रखोगे तो कोई भी presentation आसानी से बना सकते हो उसमें से पहली note से कि slide structure is called as slide layout मतलब slide में आप जो भी data arrange करने वाले हो उसे किस तरह से show करना है उसके आपको layout arrange करके ले लेने मतलब जहाँ पर photo चाहिए रहते, diagram चाहिए रहते है, smart art चाहिए रहते है जो information चाहिए रहती है, उनके लिए सही तरीके का layout आपको choice कर लेना है ये layout choice करने के लिए आपको home में जाना होता है और home में आपको new slide मिलती है, new slide में आपको ये अलग-अलग layout की slide प्रुवाइड होती है जैसे कि देखो यहाँ पर मैंने एक presentation start कर दी, global warming करके उसमें subtitle लिखा मैंने यहाँ पर effects and causes करके इसमें और कुछ आपको information या image ओगरा डालनी है तो अभी यहाँ पर ले लेनी है क्योंकि यह slide का layout है, जिसका नाम है title slide वैसे ही आप आगे information कैसे लेने वाले हो, तो दो topic में compare करने वाले हो, तो comparism दोनों side में information लिखने वाले हो, तो उसे कहते two contents only title और information लिखने वाले हो, तो उसे कहते title and content तो मैंने यहाँ पर ले लिया title and content और next point में मैंने लिखा यहाँ पर many types of pollutions और उसके type यहाँ पर लिख ले, से पहले यहाँ पर मैंने लिखा air pollutions, next यहाँ पर लिखा मैंने आपर water pollutions, आगे लिखा यहाँ पर हमने soil pollutions, next यहाँ पर लिखा मैंने noise pollutions, ऐसे जो भी information रहेगी वो यहाँ पर type कर ली, इसे भी attractive दिखाने के लिए कुछ diagram होगर रहेगी या फिर shapes होगर image होगर आभी आप ले सकते हो, next मुझे एक photo लेना है और उस photo के बारे में explain करना है तो उसके लिए यहाँ पर हमें और भी layout होते हैं उनमें से choice कर लेना है picture with caption layout, so picture with caption में आगे यहाँ पर लिखा मैंने pollution on earth करके, कुछ introductions वगर आप photos के बारे में लिखना है तो यहाँ पर आपको type करके ले लेना है, और photo choice कर लेने के लिए यहाँ पर पहले से आपने area लिया है उसमें click करके, आपको जो भी photo लेना रहेगा इनमें से choice करके ले लेना है, तो इस तरह से पहले जो area decide किये जाते हैं उन्हें layout कहा जाता है, तो आपकी presentation attractive और smart लिखती है, so next option से हमारा second you can apply background colors and themes on a slide using design menu, मतलब आपको information में लेनी थी, image लेने था, diagram लेने थी, shapes लेने थे, यह सब लेके आपका home और insert से informations वगर arrange करके हो जाता है, तो आपको second point लेना है background colors और themes, background color लेने के लिए या themes देने के लिए आपको किस में जाना है, तो first select कर लेना है design में जाना है, design में यहाँ पर अलग-अलग आपको themes मिलती है, यह themes आप हर एक को अलग-अलग देना चाहते हो, तो right click कर लेना है apply to selected slide, और सभी को एक ही themes apply करने रहेगी तो apply to all slide, यहाँ पर मैंने first slide को दे दिया apply to selected slide से color, तो इस तरह से यह themes से आपर apply हो जाती है, second slide को select कर लिया, इसे कौन सा colors वगरा change करके देना रहेगा, तो यहाँ पर इसमें मैंने colors ले लिया यह वाला, इसमें भी right click apply to selected slide color apply हो जाता है, लेकिन यह जो themes हमने लिये उसमें भी color changes कराने रहेंगे, तो उसके variant आपको side में ही provide होते हैं, इसमें से आप कौन सा variant color show कराना चाते हो इनमें से ले सकते हो, इनके अलावा जाना चाते हो किसी options में तो यहाँ पर more options में click करके आप कोई भी colors उसमें apply कर सकते, तो ऐसे यहाँ पर हमने themes colors भी किस तरह से देते हो देखा है, same way से ही आपको theme colors नहीं देने तो background color देना रहेगा same, तो format backgrounds में जाना है उसमें solid fill मतलब single color देने के लिए आपको options provide होता है, double color देना रहेगा तो gradient fill में जाना है और इनमें से जो भी multiple color चाहिए रहेगा वो आप दे सकते हो, photo वगर आप पीछे background में apply करना है तो pictures में जाना है या फिर textures patterns आप यहां से कोई भी ले सकते हो, तो इस तरह से हम यहां पर file में background दे सकते, pattern वगर apply करना रहेगा तो pattern fills में आपको अलग-अलग pattern भी मिलते हैं और उनके आप color भी यहां से adjust कर सकते हो, सभी को एक ही यहां पर background apply करना होता है तो apply to all पे click कर सकते हैं और अलग-अलग नहीं पसंद आ रहा है background तो reset background पे click किया जाता है, तो ऐसे हम यहां पर design का use कर सकते, so next option से जिसका नाम है types of effects, दो types के effects हमारे presentations में होते हैं, एक होता है slide को effect देने के लिए slide transactions जो use करते हैं हम यहां पर transaction मेलों से, जो सिब slide को animation effects apply करता है, और slide के अंदर की चीजों को effects apply करना रहेगा तो उसे custom animations के नाम से जाना जाता है, तो देखो यहां पर यह first slide है हमारी transactions में के, transaction में जाने के बाद किस तरह से आप यहां पर effects देना चाहते हो यहां से click करके ले सकते, यही effects आपको कितने second के बाद play कराना है, fast play कराना है, slow play कराना है वो यहां पर timing apply कर लेना है, effect आते समय कुछ sound अगर आप play होना चाहिए तो sound अगर भी आप राप ले सकते हो, mouse click से slide change होनी चाहिए या फिर automatically कुछ second के बाद change होनी चाहिए तो मैंने आप 3 seconds ले लिए, और एक ही effects सभी को apply करना रहेगा तो apply to all पर आप click कर सकते हो, यह effects किस तरह से play होगा चेक करना चाहते हैं तो preview पर आप click कर सकते हैं, हर एक slide को आप अलग-अलग effect देना चाहते हो तो देखो यहां पर हर एक slide को select कर लेना है, और आपको जो effects चाहिए वो इनमे से जाके choice करने ले लेना है, ऐसे मैंने first second को दिया और अभी third को भी effects दे दिया, सबको 3 seconds का ही जाने का timing रखा है, और next topics आता है जिसका नाम है animations, animation मतलब slide के अंदर हम text, shapes, image, clipart, chart, यह सभी जो चीजे लेते, उन सभी को भी file में apply करके देखना रहेगा तो animation का use होता है, तो animation की taps में आप जाके वो use कर सकते, जैसे कि हमने यहां पर देखो यह slide लिए, उसमें से समझ लो यह हमारा title है, और इस title को मैं animation through आने का effect देना चाहता हो, तो animations में जाना है, आने के लिए वैसे तो बहुत सारे effects है इसमें से, आप कोई भी effects क्लिक करके दे सकते हो, और भी extra effects चाहिए, तो more करके यहां पर लिखा होता है, तो more entrance effects में आ गए, और इसमें से मैंने ले लिया व्रिप करके effects, या फिर flip, तो मैंने flip effect दे दिया, then okay, वो automatically effect through सभी data आ जाएगा, ऐसे इसमें सिर्फ title और subtitle है, तो subtitle को भी मैंने select किया, उसे आने का effects दे दिया, आपर मैंने survival okay करके, ऐसे जितनी भी चीज़े file में रहेगी उन सबको आप entrance effect दे सकते हो, जो data आते वक्षो कराने आले आप, emphasis मतलब slide के अंदर की ही चीज़ों को कुछ ना कुछ changes करके दिखाना है, तो उसे कहते emphasis, जाते वक्ष का effect दिखाना रहेगा तो उसे कहा जाता है exit, और कोई border या shape के ओपर move करना है, तो उसे कहा जाता है motion path, ऐसे चार टाइप के animations हमारे effects होते, entrance effects आने के लिए, emphasis slide के अंदर की चीज़ों को effect देने के लिए, exit जाने के लिए effects कैसे data आमारा या effects आमारा कैसे जाता है वह शो करना है, और motion path जो भी आपने path draw किया होगा, उसके उपर आपका object किस तरह से move कर आई यह दिखाने के लिए, तो इस तरह से इन सभी का use करके आप अच्छे से presentations create कर सकते हो, और इस presentation को play करने के लिए आप view में जाके reading view पे भी click कर सकते हो, तो देखो हमने यहाँ पर जो data arrange किया है, उसे भी कुछ ना कुछ effect दिए तो preview पे यहाँ फिर आप view में दिखा रहा हो आपको में, reading view से किस तरह से presentation play हो रही है, इनने तीन सेकंद का timing दिया हमने, यह हमारा flip effects आता है, उसके बाद यहाँ पर reveal effect आता है, और हमने आगे के data को effect नहीं दिया है, लेकिन transactions effect दिये हैं, जो तीन सेकंद में हमें change करके दिये जाते हैं, तो यह हमारा PhD data में हमने powerpoint का पहला video create किया है, आप सभी ने अभी तक मेरा channel subscribe नहीं किया है, तो subscribe कीजिए, like कीजिए, comment कीजिए, धन्यवाद, मिलते हैं next video में